खाना खाने के बाद जिनको भी ब्लोटिंग हो जाता है आपको heaviness महसूस होती है तुरंत आपको ड़कारे आने लगती है तिमाग खराब होने लगता है तो आपको जो मैं diagnose point बता रहा हूं वो diagnose करना है और इसका जो treatment भी आपको मैं बता रहा हूं वो treatment भी आप करवा लेंगे तो आपका जो bloating है वो बिल्कुल कम हो जाएगा ठीक है तो यह navel है हमारा नाभी है नाभी से तीन अंगुल उपर यहां पर इस तरह से दबाएंगे तो अंदर से आपको ज्यादा चुभन होगी ज्यादा दरद महसूस होगा तो समझ लेना कि आपके जो स्टमक है जो करना है ठीक है तो आप यह कर सकते हैं आप घर बैठे ही करवा सकते हैं किसी से ठीक है तो यहां पर डियागनोज करने के बाद में आपको क्या करना है वो बताता हूं पैर सिधा करो इस तरह से हम तब पैरों की नीचे इस तरह तकिया रख देंगे और सिर्फ अंगुठों में दोनों अंगुठे हैं दोनों में इस तरह से पाउडर लगा देना है ठीक है यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक पाउडर लगा दिया ठीक है तो कैसे करना है ठीक है यहां से इस तरह से आपको यह जो लूठा है इसकी जो नस है यहां से आती हुई है ठीक है तो इसको यहां से इस तरह से दवाते हुए आगे की तरफ आना है और यहां पर प्रेस करना है ऐसे ठीक इस तरह से प्रेस करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 छोड़ दिए, वापस लेके आएंगे अब थोड़ा सा आगे प्रेस करना है पहले हमने यहाँ प्रेस किया अब यहाँ प्रेस करना है और सबसे लाश्ट में यहाँ पर यानि एक तीन बार करना है अब मैं यहाँ पर प्रेस कर रहा हूं ऐसे 1, 2, 3, 4, 5, 6 ठीक, अब वापस लेके आना है ऐसे 1, 2, 3, 4, 5, 6 सबसे पहले क्या किया मैंने सीधा-जीधा लेके आए फिर दूसरी बार में इधर से लेके आया तीसरी बार थोड़ा सा इधर से आपको लेके आना है ठीक है? और 6-6 सेकंड के लिए आपको होल करके रखना है ठीक है? तो यह करेंगे तो भी आपका जो ब्लोटिंग है कम हो जाएगा और जो दूसरा पॉइंट है वो हम पैर उठाओ दूसरा पॉइंट देने के लिए हम इस तरह से यहां पर तकिया लगाएंगे पैर इस तरह से बिल्कु उठा देंगे तकिया यहां पर इस तरह से रखना है पैर सिधा करो पैर सिधा करने के बाद में हम कुर्सी का सहारा लेंगे ठीक है? और इस तरह से कुर्सी के सहारे फिर इस तरह से उपर थाइस पे इस तरह से आपको प्रेसर देना है बीच में दोनों साइड एक साथ एक दो तीन चार पांट छेड़ किसरा पॉइंट यह मैंने एक राउंड बताया ऐसे तीन राउंड करना है तो यह आपका ब्लोट लिंग कम हो जाएगा लेकिन अगर आपको कई सालों से दिक्कत है आपकी नाभी भी खिसकी है आपके आतों में ज्यादा स्वेलिंग है तो उसके लिए टीट्मेंट आपको आराम हो जाएगा क्यूक्कि देखिए यह जो टीट्मेंट मैंने आपको बताया इससे आपकी नाभी सेट होने वाली नहीं है और जो सूझन है वो कम होने वाली नहीं और सबका जो सिंटम्स होता है हर एक patient का अलग-अलग होता है इसलिए हम इस तरह का बीडियो नहीं बना सकते हैं कि एक बीडियो ऐसा बना दें कई लोग comment करके बोलते हैं कि therapy का बीडियो डाल दो तो भाया बीना check किये किसी का diagnose किये बीना हम उसका formula नहीं बना पाते तो हम आप इसके लिए वीडियो कैसे बना सकते हैं, ठीके, तो ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है, कि एक वीडियो मैं बना दूँ और आप घर बैटे करवा लें, तो आपका पूरा जो IBS है ठीक हो जाए, ऐसा कभी पॉसिबल नहीं है, क्यों, क्योंकि सबका सिम्टम्स अलग-अ ठीक है, धन्यवाद